हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं MIC electronics limited share की, क्योंकि इसके संबंध में कुछ बहुत बड़े बड़े अनाउंसमेंट होते हुए दिखाई दिए हैं। तो हम इस वीडियो में देखने की कोशिश करेंगे कि वो कौन से अनाउंसमेंट है जो होते हुए दिखाई दिए हैं और उसका फ़ायदा इस कंपनी को कैसे मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें उस न्यूज़ की, तो ये जो न्यूज़ है वो ये कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने अभी हाल ही में लगभग 41,000 करोड़ का ये रेलवे प्रोजेक्ट करते हुए दिखाई दिए हैं। और इससे संबंधित जो RVNL है, IRFC है, रेलटेल है, IRCT है, इन शेयरों पे तो बात हो रही है, लेकिन एक शेयर जो है वो अछूता रह गया है जिसका नाम MIC electronics limited, और इसको इस प्रोजेक्ट से कैसे फ़ायदा होने वाला है इसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल से देखने वाले हैं। अब हम अगर बात करें कि ये जो प्रोजेक्ट है उसमें क्या क्या न्यूज़ें निकल के सामने आई हैं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो मोदी जी ने जो फाउंडेशन रखा है, फाउंडेशन स्टोन रखा है लगभग 41,000 करोड़ रुपए का रेलवे प्रोजेक्टों का, तो यहाँ पे उसमें 553 जो रेलवे स्टेशन है उनका रिनोवेशन इसमें होता हुआ दिखाई देगा, जिसका कास्ट फिलहाल 19,000 करोड़ का लगाया जा रहा है। और यहाँ पे आप देखिए कि इसके संबंध में जो 27 स्टेट्स और 8 यूनियन टेरिटरी इसमें शामिल होते हुए दिखाई दिए हैं, जिसमें टोटल 553 जो स्टेशन है वो इसका रिनोवेशन होता हुआ इसमें देखने को मिलेगा। और इसमें एक चीज़ और आपको बता दूं कि जो यूपी है उससे लगभग 72 से 73 इसमें रेलवे स्टेशनों का ये रिनोवेशन होना है। साथ ही साथ जो बिहार है वहाँ से भी अच्छा खासा रेलवे स्टेशनों का रिनोवेशन होना है। और इसके अलावा राजस्थान के भी कुछ स्टेशन हैं, जम्मू कश्मीर के भी स्टेशन हैं, और इसके अलावा सिक्किम का पहला स्टेशन बनता हुआ भी इसमें दिखाई देने वाला है। और इसके संबंध में इसमें जानकारी दी गई है कि ये जो under second phase Amrit Bharat station Yojana 34 station across South Western Railway and 28 Karnataka and 2 Andhra Pradesh railway station यहाँ पे होने वाले हैं। इसके अलावा जो पुणे डिवीज़न है उसमें 10 रेलवे स्टेशन इसमें होता हुआ दिखाई देने वाला है। और इसके अलावा भी और राज्यों में इससे संबंधित न्यूज़ निकल के सामने आई हैं। और इसी संदर्भ में आप चूँकि जानते हैं कि जब भी किसी भी रेलवे स्टेशन का रिनोवेशन होता है तो उसमें जो LED लगती हैं, जो LED light लगती हैं, वो फ़िलहाल ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि इनसे संबंधित जो आप प्लेटफार्मों पे जो अपडेट देखते हैं कि रेलवे की ट्रेन कब आ रही है, ट्रेन का नाम क्या है, ट्रेन का गाड़ी नंबर क्या है, वो जो भी LED लगती है वो सारे के सारे LED जो है MIC electronics लगाने का काम करती है। और इसके संदर्भ में जब 550 स्टेशनों का रिनोवेशन होने के लिए पहला फेज शुरू हुआ था तो उसमें इस कंपनी को अच्छा खासा प्रोजेक्ट मिलता हुआ दिखाई दिया था, जिसके बारे में हमने समय समय पर वीडियो बना के आपको अपडेट भी किया था। अब फिलहाल फिर से इसमें 553 स्टेशनों का जो विकास होना है उससे संबंधित जल्द ही आप देखेंगे कि प्रोजेक्ट मिलते हुए भी दिखाई दे सकते हैं। और यहाँ पे ये बता रहे हैं कि जो अमृत भारत स्टेशन योजना चल रही है उसमें टोटल जो है 1309 रेलवे स्टेशनों का रिनोवेशन होना है और इसका ये अभी सेकेंड फेज है। आने वाले समय में जो आप देखेंगे कि इसका थर्ड फेज होता हुआ भी दिखाई देगा, उससे संबंधित भी न्यूज़ निकल के आएगा। तो MIC electronics जो कंपनी है, जो उसके शेयर हैं, उसमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को भी मिल सकती है। ये हम इस आधार पे बोल रहे हैं क्योंकि ये जो कंपनी है यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इंडोर लाइटिंग का व्यवस्था यहाँ करते हुए दिखाई दी है इसके वेबसाइट पे, और डाउन लाइट, एरिया लाइट ये दोनों प्रदान करते हुए दिखाई देती है। इसके अलावा ये ट्यूब लाइट बल्ब भी बनाती है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो आउटडोर लाइटिंग है इसकी भी ये व्यवस्था करते हुए दिखाई देती है, और जो पार्किंग लाइट है वो भी ये फिलहाल करते हुए दिखाई देती है। और इसके अलावा यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो इंडस्ट्रियल लाइटिंग है ये भी ये कंपनी करते हुए दिखाई देती है। और इसके अलावा सोलर लाइटिंग की भी ये कंपनी व्यवस्था करते हुए दिखाई देती है। पोर्टेबल्स हैं उसमें भी ये कंपनी आगे आते हुए दिखाई देती है। और ये सबसे बड़ा जो चीज़ निकल के सामने आ रही है वो है इंडोर डिस्प्ले। और ये जो डिस्प्ले यहाँ पे आप देख रहे हैं यही डिस्प्ले फिलहाल प्रत्येक स्टेशनों पे भी लगते हुए दिखाई देते हैं, जिसमें रेलवे से संबंधित जो भी चीज़ें होती हैं वो डिस्प्ले होते हैं, चाहे वो प्लेटफार्म नंबर हो, चाहे ट्रेन का नाम हो, या फिर ट्रेन का जो नंबर होता है, वो सब के सब इसी पे जो है शो होते हुए दिखाई देते हैं। और यही LED जो है फिलहाल सभी स्टेशनों पे भी लगते हुए दिखाई देने वाली है, जिसका फ़ायदा इस कंपनी को भी मिलने वाला है। इसके अलावा इस कंपनी की अगर हम बात करें तो आउटडोर डिस्प्ले जो आप देखते हैं, जो कि NSE और BSE के जो स्टॉक एक्सचेंज है वहाँ भी देखने को ये डिस्प्ले मिलते हैं और वो भी इसके क्लाइंट होते हुए नज़र आते हैं। तो ये भी डिस्प्ले भी ये बनाते हुए नज़र आती है। इसके अलावा आप क्रिकेट स्टेडियम में जो रोपवे पे आप देखते हैं कि लाइटिंग लगी होती है, वो भी ये कंपनी बनाते हुए नज़र आती है। और ये जो आउटडोर वीडियो वॉल्स हैं वो भी ये कंपनी बनाते हुए नज़र आती है। और इसके अलावा जो भी ये डिस्प्ले आप देख रहे हैं मोबाइल डिस्प्ले, वो भी ये कंपनी बनाते हुए दिखाई देती है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो एप्लीकेशन जिसकी हम बात कर रहे थे कि ये डिस्प्ले हर स्टेशनों पे लगना है और इससे संबंधित जो भी प्रोजेक्ट होंगे लगभग इसी कंपनी को मिलता हुआ दिखाई देने वाला है। और यही प्रोजेक्ट मेन है जिसके कारण जब प्रधानमंत्री जी द्वारा इस प्रोजेक्ट की घोषणा की जा रही थी तो उसके बाद इस कंपनी में भी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी। अब हम अगर बात करें 27 फरवरी के मार्केट जब बंद हुआ था तो उस समय ये फ़िलहाल इसमें 5% की गिरावट देखी गई थी और इसमें 47 रुपये 15 पैसे पे हालांकि ये बंद होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर आप 5 दिन के अगर चार्ट पैटर्न की बात करें तो इसमें 4% की गिरावट देखी जा रही है, लेकिन एक महीने में इस कंपनी ने लगभग 35% का रिटर्न अपने शेयर होल्डरों को दे दिया है। वहीं अगर हम बात करें 6 महीने की तो 62% का, जबकि ईयर टू डेट की बात करें तो 39% का ये कंपनी रिटर्न निकाल के देते हुए नजर आई है। वहीं अगर हम बात करें एक साल की तो एक साल में इस कंपनी ने 284% का रिटर्न निकाल के दे दिया है। और एक साल में जो ये अमृत भारत स्टेशन योजना जब गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था उसके बाद इस शेयर में लगातार तेज़ी आती हुई दिखाई दी थी। अब हम अगर बात करें इसके मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की तो ये जो कंपनी है NSE पे लिस्ट हुई थी 2021 में 70 रुपये 95 पैसे पे, तब से लेके ये फिलहाल 162% का रिटर्न निकाल के दे चुकी है। अब हम अगर बात करें क्या इसके संबंध में कुछ न्यूज या अनाउंसमेंट निकल के सामने आया है या नहीं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं फिलहाल कोई भी न्यूज या अनाउंसमेंट निकल के सामने नहीं आया है। जो पिछला न्यूज या अनाउंसमेंट निकल के सामने आया था वो 15 तारीख को निकल के आता हुआ दिखाई दिया था। अब हम अगर बात कर लें इसके डिलीवरी पैटर्न की तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो कंपनी है फिलहाल इसमें 27 फरवरी को जो मार्केट बंद हुआ है तो उस समय इसमें टोटल 68,000 शेयरों की ट्रेडिंग होती हुई दिखाई दी है, जिसमें से 45,000 जो शेयर हैं वो फिलहाल डिलीवरी के रूप में उठते दिखाई दे रहे हैं, जो ये बता रहे हैं कि इसमें लगभग 67% के आसपास डिलीवरी उठ रही है, अर्थात इस पे जो न्यू इन्वेस्टर हैं वो अच्छा खासा माल उठाते हुए नज़र आ रहे हैं। यहीं पे अगर हम बात कर लें इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसमें एक प्रमोटरों के पास डिसेंट शेयर होल्डिंग बना हुआ है, लगभग 75% के आसपास इसमें होल्डिंग जो है बनी हुई है प्रमोटरों की, और पब्लिक के पास मात्र 25.37 के आसपास ही होल्डिंग बनी हुई है, जो ये दिखा रहा है कि अगर इसमें कोई भी एक्टिविटीज़ होती है तो सबसे ज़्यादा अगर किसी को प्रॉफिट होने वाला है तो वो है प्रमोटर। इसीलिए जो प्रमोटर हैं इसके तन मन धन से काम करते हुए इसमें दिखाई देंगे ताकि उनको अधिक से अधिक प्रॉफिट हो सके, और ये इसके लिए सबसे पॉजिटिव पॉइंट निकल के सामने आ रहा है। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो जिसमें हमने इन सब चीज़ों पे चर्चा कर ली कि जो RVNL और IRFC के साथ साथ जो रेलटेल और IRCTC को फ़ायदा होने वाला है, उसके अलावा एक और कंपनी है जिसको बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है इस प्रोजेक्ट से। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो के जो अपडेट्स आपको ऐसे ही समय समय पर मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।